Students, welcome back. Chapter 3, Fibre to Fabric. Fibre to fabric means रेशों से और कपड़े, क्लॉथ, ठीक है। Unstitched cloth is known as fabric, ठीक है। तो पहेली और बूझो के स्कूल में एक साइंस क्विज हुई और उस क्विज में उन्होंने फर्स्ट प्राइज जीता, ठीक है। तो फर्स्ट प्राइज जीत करके वो बड़े खुश हैं और जो फर्स्ट प्राइज उनको मनी मिली, धन मिला, उससे वो उन्होंने निश्चय किया कि हम अपने पेरेंट्स के लिए क्लॉथ्स खरीदेंगे, ठीक है। तो जब वो दुकान पर पहुंचते हैं तो दुकान पर पहुंचने पर वहां पर उनको बहुत सारी कपड़े की जो है वैरायटियां देखने के लिए मिलती हैं। तो they got confused, वो कंफ्यूज हो जाते हैं, मतलब समझ में नहीं आता क्या करें, कौन सा कपड़ा खरीदें। तो the shopkeeper explained that some clothes और fabrics were cotton and some were synthetic, कि कुछ फैब्रिक्स तो सिंथेटिक होती हैं और कुछ नेचुरल होती हैं, ठीक है। तो he also had woollen mufflers and shawls. उसके पास जो है कुछ मफलर्स, वुलन मफलर्स मतलब ऊनी मफलर और शॉल्स थे, ठीक है। तो there were many silk saris as well. Paheli and Boojho felt very excited. वहां पर जो है सिल्क साड़ी बहुत अच्छी थी और पहेली और बूझो बहुत ज़्यादा प्रसन्न थे। तो they touched and felt these different fabrics, जो मतलब जो है ये जो कपड़े हैं ना वो सब फैब्रिक्स कहलाते हैं जो अनस्टिच्ड क्लॉथ होते हैं, ठीक है। तो वो जब उसको देखते हैं तो वो बड़े खुश होते हैं और उनको टच करके महसूस करते हैं। कुछ तो उसमें बहुत सॉफ्ट होते हैं और कुछ उसमें मलमल की तरह से होते हैं। तो मतलब कहने का ये है कि finally they bought a woollen muffler and a cotton sari. ठीक है, फाइनली उन्होंने क्या किया, एक वूलन मफलर और एक साड़ी खरीद ली, Cotton साड़ी। Cotton मैंने सूती साड़ी उन्होंने खरीदी। ठीक है, तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जैसे इसमें बताया गया कि दो प्रकार के Fibres होते हैं, एक तो Natural Fibres और एक Synthetic Fibres. तो Natural Fibres क्या होते हैं, जो प्रकृति के द्वारा मैं एनिमल्स और प्लांट्स के द्वारा हमें प्राप्त होते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं, Natural Fibres. और दूसरे होते हैं Synthetic Fibres, मतलब जो Fibres, ऐसी Fibres जिनको प्लांट से या एनिमल से प्राप्त नहीं किया जाता, उनको फैक्ट्री में मैनमेड भी कह सकते हैं उसको, तो तैयार किए जाते हैं फैक्ट्री में, उसको हम Synthetic Fibres बोलते हैं। ठीक है, तो variety in fabrics. Activity first में टेलर की शॉप पर जा करके ये डिफरेंट टाइप्स की जो सिलाई के बाद कोई कपड़ा सिलते हैं, जैसे कुर्ता है, पैंट है, शर्ट है, तो उनको सिलने के बाद में जो छोटे छोटे टुकड़े बच जाते हैं उनको एक एक को अलग अलग प्रकार की जो है वो पीस चुनते हैं और उन पर लेवल करते हैं। तो ये कहा गया है कि टेलर की सहायता से उन पर जो है लिख लेते हैं कि ये Cotton का पीस है, सिल्क का पीस है या वूल का पीस है या सिंथेटिक है, क्या है। ठीक है, तो फिर देखते हैं कि मतलब जो ये डिफरेंट फैब्रिक्स हैं ये किस प्रकार से बने होते हैं। तो इसमें दिखाई देता है ये एनलार्ज पीस है, मतलब बड़ा करके दिखाया गया है, तो इसमें ये सब दिखाई दे रहा है कि अलग अलग ये ऐसा लगता है कि कंटिन्यूअस पीसेस है ना। तो what do you notice, इसमें हम क्या नोटिस करते हैं कि जैसे हमने ये एक Cotton का पीस हमने सेलेक्ट किया, ठीक है, और इसमें हम ये देखते हैं कि इसकी कोशिश करेंगे कि उसमें से जो एक लूज थ्रेड, थ्रेड का मतलब यार्न, यार्न या थ्रेड का मतलब एक ही है, तो उसमें से क्या करते हैं, एक एज पकड़ के, किनारा पकड़ करके उसको खींचते हैं। ठीक है, if no loose, अगर वो लूज नहीं है तो उसको क्या करते हैं, एक पिन की सहायता से या निडल की सहायता से उसको खींच लेते हैं। ठीक है, तो उसमें ये दिखाई देता है, जिस प्रकार से ये दिखाई दे रहा है आपको, एक एक ये थ्रेड, या इसको हम यार्न भी बोलते हैं, यार्न YARN, ठीक है, तो ये निकाल करके यहाँ पर रखे हुए हैं ये पीस, इसके थ्रेड।
तो अब ये थ्रेड निकले हुए हैं तो थ्रेड कैसे बनते हैं? अब थ्रेड की बात है, थ्रेड किससे बनते हैं, मतलब धागे किससे बनते हैं? तो अगर हम देखें जो हमने थ्रेड उसमें से निकाले तो उसमें क्या होता है, बहुत सारे बहुत पतले पतले रेशे इसमें एक दूसरे पर लिपटे रहते हैं, ठीक है। Spilled up into thin strands. ये जो हमारा एक थ्रेड है, इस थ्रेड को अगर हम देखें तो इसके किनारे से ये पता लग रहा है कि ये बहुत छोटे छोटे मतलब पतले पतले धागों से मिलकर के एक मोटा धागा बना हुआ है, ठीक है। और इसको अगर आप सुई की उसमें जो माउथ होता है, उसका छेद होता है, उसमें डालते हैं कभी कभी, तो वो आपने देखा होगा बहुत छोटे छोटे रेशे से दिखाई देते हैं। तो ये क्या कहलाते हैं, Fibres कहलाते हैं, ठीक है। तो Fibres से यार्न तैयार किया जाता है, Fibres से, ठीक है। तो जो ये स्ट्रैंड्स हैं और स्ट्रैंड्स से मिलकर के क्या बनता है, यार्न बनता है। तो ये जो स्ट्रैंड्स हैं ये किससे बने होते हैं, Fibres से, ठीक है। तो हम ये कहेंगे कि जो यार्न है या थ्रेड है वो फाइबर से बनता है। तो fabrics are made up of yarn. अब इन जो फैब्रिक जो हैं ये किससे बनते हैं, ये बनते हैं यार्न से या थ्रेड से, ठीक है। तो the fibre of some fabrics such as cotton, jute, silk and wool are obtained from plants and animals, ठीक है। ये जो है प्लांट से या एनिमल से Natural Fibre मिलते हैं। जबकि जो अब नेचुरल का मतलब ये हुआ प्रकृति के द्वारा, मतलब इसको हम बना नहीं सकते हैं अपने आप, प्रकृति के द्वारा हमें ये मिलते हैं। तो cotton and jute are example of fibres obtained from plants. जो Cotton है या Jute है तो ये Fibres जो हैं हमें प्लांट से मिलते हैं, और सिल्क है या वूल है ये हमें एनिमल से मिलते हैं, ठीक है। तो लेकिन दोनों ही क्या है, ये Natural Fibre. तो 4000 of years natural fibres were the only ones available for making fabrics. बहुत सालों पहले केवल Natural Fibre का ही यूज फैब्रिक बनाने में किया जाता था। तो in the last hundreds years or so fibres are also made from chemical treatment, ठीक है। उसके अब से लगभग मतलब कहेंगे कि हंड्रेड्स ऑफ ईयर, तो उसमें फिर क्या होने लगा, केमिकल सब्सटेंस से जो फैब्रिक्स बनाई जाने लगी, तो लेकिन वो प्लांट से या एनिमल से प्राप्त नहीं होती है, तो ऐसी फैब्रिक्स को क्या कहते हैं, सिंथेटिक Fibres बोलते हैं। और सिंथेटिक फाइबर से जो फैब्रिक्स बनता है तो उसको सिंथेटिक फैब्रिक्स बोलेंगे। तो इस प्रकार के एग्जाम्पल्स हैं, जैसे पॉलिस्टर है, नायलॉन है, एक्रेलिक है या टेरालिन है, पॉली और जो है टेरिकॉट है, ये सब सिंथेटिक Fibres है। ठीक है, तो some plant fibres, plant fibres में आता है Cotton. तो Cotton जो है किससे मिलता है, Cotton प्लांट से मिलता है। और इसमें क्या होता है, जो इसका फ्रूट होता है, मतलब Cotton प्लांट्स का जो फ्रूट होता है जिसको हम Cotton बॉल्स कहते हैं, तो Cotton बॉल्स से जो उसके Fibres हैं उनको निकाला जाता है रेशो को, और उसमें से क्या होता है, जो ये Cotton बॉल्स हैं, तो Cotton बॉल्स एक जो इसका साइज होता है वो एक नींबू के तरह से होता है, जो जितना बड़ा नींबू होता है इस प्रकार से ये इस साइज होता है। यहाँ पर ये दिखाया गया है इस डायग्राम में, अगर आप देखेंगे तो ये सब ये फ्रूट हैं इसके, और इससे पहले अगर आप देखेंगे तो ये चीज दिखाई दे रही होगी आपको यहाँ पर, है ना। तो ये एक जैसा नींबू होता है, इतना बड़ा साइज होता है, और इसमें से जब ये मतलब पक जाता है तो इस प्रकार से ये इसमें से रेशे निकलते हैं। ठीक है, और फिर जब ये Cotton पाल्स कहलाते हैं। अब इसमें क्या होता है, Ginning, है ना। These days machines are also used for ginning. पहले इसका यूज इस प्रकार से घर से मतलब जो है हाथों से कर लेते थे, मतलब जो ये Cotton बाल्स हैं इसमें से जो है रेशे अलग करना और इसके बीज को अलग कर देना, ये क्या कहलाता है, Ginning कहलाता है, Ginning. ठीक है, और फिर ये जो रेशे हैं, रेशों से थ्रेड बना करके फैब्रिक बनाया जाता है। अगला एग्जाम्पल है हमारा Jute. ये Jute प्लांट है। तो Jute प्लांट कहाँ पर जो है ये इसकी पैदावार अधिक है इंडिया में, तो jute is mainly grown in West Bengal, Bihar and Assam. ठीक है, तो इसमें क्या होता है, जब ये पौधा बड़ा होता है तो इसको जो ये स्टेम है, स्टेम से हमें Jute प्राप्त होता है, रेशे प्राप्त होते हैं Jute के, और फिर Jute के रेशों से रस्सियां हैं, बैग हैं, इस प्रकार की चीजें बनाई जाती हैं। ठीक है, धागों से फिर उसके। और Spinning cotton yarn, अब जो हमारे पास रेशे थे Cotton के, तो Cotton के रेशे से काटने के द्वारा, जिसको हम कताई बोलते हैं, कताई मिल का नाम सुना होगा आपने, तो उसके द्वारा क्या होता है, ये धागे निकाले जाते हैं। ठीक है, जिसको हम स्पिनिंग बोलते हैं। जो पहले टाइम में हम क्या करते थे, एक तकली हाथ से चला करके उससे भी धागा निकालते थे, ठीक है। और उसके बाद में चरखा महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाते हुए आपने खूब देखा होगा। तो ये भी प्रचलित एक इसके लिए यंत्र था जिसके द्वारा हम धागा निकालते थे। और उसके बाद में एक अगर बड़ी मात्रा में हमको ये धागा चाहिए Cotton का, तो उसके लिए मशीन का यूज करने लगे, ठीक है। Cloths made of home spun yarn termed as khadi and shun imported cloth made in the mills of Britain to popularize and promote khadi. The government of India constituted a body called Khadi and Village Industries Commission in 1956। ठीक है, इससे क्या बनाया जाने लगा, खादी का कपड़ा बनाया जाने लगा। तो स्पिनिंग ऑफ यार्न मतलब सूत को या धागे को काटना बड़े स्केल पर, वो हम इस प्रकार से चरखे से या तकली से नहीं कर सकते थे, तो मशीनों का यूज करने लगे हैं, ठीक है। मशीन्स, स्पिनिंग मशीन्स होती हैं, उससे धागा निकालते हैं और फिर धागा निकाल करके उससे फैब्रिक्स तैयार की जाती है। तो यार्न से फैब्रिक तैयार की जाती है, ये मैं पहले बता चुका हूँ। तो वो कौन कौन से उसके मेथड हैं, जैसे ये है Weaving. ठीक है, Weaving में क्या होता है, टू यार्न्स होते हैं, एक दोनों के एक दूसरे के क्या होते हैं, वो परपेंडिकुलर होते हैं, तो एक दूसरे के साथ वो इस प्रकार से इसको बुना जाता है, ठीक है। The process of arranging two sets of yarns together to make a fabric is called weaving, ठीक है। तो ऐसी प्रोसेस जिसमें धागे के टू सेट्स को एक साथ अरेंज किया जाता है और उससे जो है फैब्रिक बनाया जाता है, तो इसको हम Weaving बोलते हैं, ठीक है। अब उसके बाद में यहाँ पर आप देख रहे हैं डायग्राम, तो कई प्रकार की ये जो है स्ट्रिप्स हैं, पेपर स्ट्रिप्स के द्वारा ये दिखाया गया है कि ये ऐसा हम डिजाइन अलग अलग बना सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद में Weaving के बाद में है Knitting. Knitting में क्या होता है, यहाँ पर ये दिखाया जा रहा है Weaving भी, ये हैंडलूम है, और फिर बड़ी बड़ी मशीनों के द्वारा जो है अब ये कार्य चलता है। पहले गांव में भी ये छोटे छोटे मतलब हर एक घर में ये काम चलता था, जैसे वीवर्स होते हैं जिनको।
कहते हैं। तो उस प्रकार से ये काम पहले चलता था, लेकिन अब जो है ये काम भी पावर मशीन से चलता है, जिनको हम लूम्स बोलते हैं, ठीक है। और इसके बाद में दूसरा मेथड है नीटिंग। नीटिंग का मतलब बुनना। तो आपने अपने घरों में भी देखा होगा, जाड़ों के दिनों में आपकी मम्मी भी बुनने का काम करती हैं। इस प्रकार से ये दो रॉड होती हैं जिनको हम वैसे सलाई बोलते हैं। इससे इसमें क्या होता है, इसमें केवल एक सिंगल थ्रेड होता है, है ना, एक ही धागा होता है, और इससे ये बुनाई करके और फिर जो है एक कोई भी जैसे स्वेटर है, जर्सी है या अन्य चीजें हैं वो तैयार कर लेते हैं, ठीक है। तो नीटिंग भी अब मशीनों के द्वारा होने लगी है और जो है घर में भी कर लेते हैं, लेकिन बड़ी मात्रा में यदि हमें उत्पादन करना है इन चीज़ों का तो वो हम क्या करते हैं, मशीन के द्वारा इसका उत्पादन करते हैं। तो history of clothing material, clothing material की क्या हिस्ट्री है? तो जैसे प्राचीन समय में जो लोग थे वो क्या करते थे, जो पेड़ होते हैं, पेड़ों की छाल है, पत्तियां हैं, उनसे अपने शरीर को वो ढकते थे। अपनी शरीर की जो स्किन है, त्वचा है, उससे उसको ढकते थे। लेकिन बाद में क्या हुआ, लोगों ने उनकी जो है कृषि की जो है कम्युनिटीज तैयार होने लगी और उन्होंने जो है बुनना सीखा। किससे? ट्विग, जो ट्विग्स होती है, ट्विग्स मैंने ऐसी टहनी या शाखा जो मतलब सीधी खड़ी नहीं रह सकती है और लंबी होती है, तो ऐसी ट्विग्स एंड ग्रास, घास से मैट्स हैं, बास्केट्स हैं, इनको बुनना शुरू किया, तैयार करना शुरू किया। तो वाइन्स, एनिमल्स, फ्लीस और hair were twisted together into long strands. इनसे क्या किया उन्होंने, लंबे लंबे धागे मतलब स्ट्रैंड्स बनाने शुरू किए, ठीक है। These were woven into fabrics, और फिर इनसे क्या किया, फैब्रिक्स तैयार किए, मतलब जो कपड़ा है वो तैयार किया था। Early Indians wore fabrics made out of cotton that grew in the regions near the river Ganga, ठीक है। जो पहले मतलब भारतीय हैं वो क्या करते थे, Cotton से बने हुए फैब्रिक्स का यूज करते थे पहनने के लिए, और इसका उत्पादन जो है गंगा के जो क्षेत्र हैं उनमें अधिक होता था, ठीक है। और इसके बाद में एक जो फ्लैक्स, एक ये भी नेचुरल फैब्रिक फाइबर है, फ्लैक्स एक प्लांट होता है, और ये जो प्राचीन मिस्र है वहां पर इसका उत्पादन अधिक होता था। तो cotton as well as flax were cultivated near the river Nile, जो नील नदी है उसके पास में इसकी जो है खेती होती थी, ठीक है। And were used for making fabrics, और इससे भी फैब्रिक्स बनाई गई। तो in those days stitching was not known, people simply draped the fabrics around different parts of their body. तो जो पहले टाइम में क्या होता था, लोग सिलना नहीं जानते थे, ठीक है। फिर इसके बाद में मशीन, मतलब जो कहना चाहिए सुई का आविष्कार हुआ तो उससे सिलना शुरू किया, और इसके बाद मशीन आ गई सिलने की, उसके बाद वो सिलना शुरू हो गया, ठीक है। तो जो फैब्रिक्स हैं उससे क्लॉथ्स बनाने तैयार होने शुरू हो गए। तो stitch cloths have gone through many variations since this invention, but it is not amazing that even today, आज ये क्या मतलब जो है आश्चर्यजनक बात नहीं है, कुछ सारी मतलब कुछ फैब्रिक्स ऐसी हैं जिनको हम बिना सिले ही पहनते हैं, जैसे साड़ी है, धोती है, लुंगी है या टर्बन है। ये फैब्रिक्स ऐसे हैं जिनको बिना सिले ही पहना जाता है, ठीक है। तो just as there is a large variety in the food eaten, जैसे हमारे देश में भोजन की वैरायटी अलग अलग प्रकार से है, तो उसी प्रकार से कपड़े की वैरायटी जो है, फैब्रिक्स की वैरायटी भी अलग अलग है, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि किस प्रकार से फैब्रिक तैयार किया जाता है। जैसे Cotton रोल्स है तो उसको Ginning किया जाता है, Ginning के द्वारा Fibres निकल जाता है और सीड अलग कर लेते हैं, और फिर ये फाइबर से स्पिनिंग करके यार्न बनाया जाता है, और यार्न के द्वारा Knitting के या Weaving के द्वारा फैब्रिक तैयार किया जाता है, और जो फैब्रिक है उसको जो है सिलाई करके और डिफरेंट टाइप्स के हम कपड़े बना सकते हैं। तो इस प्रकार से हमारा ये chapter fibres to fabric finish होता है। Thank you.